मैं एक महत्वर्ण इसे पर आपका ध्यान और सदर्द का ध्यान आकर शिक करना चाहती हूँ एक लेप्टो स्पाइडोसिस एक प्राणी जन्ने रोग है जो भारत और मध्य अमेरिका इस रोग की एंडिमिसीटी के संदर्ब में एल्टू में वर्गिगुत करने में आई है इसका मतलब यह संसर जनक रोग अन्यस्तानों में भी पाया गया है एक लाग की बस्ती में अंदाजा 25 इस रोग के केस दिखाई में आये है यह प्रमान अलग-अलग जगह भिन भिन है हर साल लाखों की संख्या में लोग इसके चपेट में आते हैं किन्तु यह रोग देश कक्षा पर नोटिफाइबल न होने के कारण जानकारी एवं निवारन के स्त्रोत मरियादित संख्या में है जो भी माहित्री उपलब्द है वो रजिस्टर और वेरिफाइट केसों के आधार पर है यह संख्या असल में 5 से 20 केस कम होगी जो वास्तविक हुए है गुजरात में यह रोग गरीब आदिवैसी लोगों में नजर आता है जिसका प्रमाण नए विस्तारों में फेलने के कारण बढ़ता नजर आ रहा है तद उप्रान इन रोग का निदान रोग के लक्षणों पर करना मुश्किल होने से डॉक्टर को निष्चित लेबोटरी परिक्षणों पर आवलम भीत रहना पड़ता है इसका परिक्षण निष्चित अध्यतन लेबोटरी में कर सकते हैं यह रोग विवित प्रकार के प् सरकार को कि गई ती अगर एसी संस्दा गुरात में स्थापन की गई तो इसका पडोसी राज्यत को भी मिलेगा अधामे सरकार Sirmid claret के उपराज सेंटर जल्दा से जल्ग गुज्रात में स्थापन के खरे दूल